Mission Prerna, उत्तर प्रदेश प्रेरक प्रदेश। सभी शिक्षक साथियों को मेरा नमस्कार। राज्य परियोजना कार्यालय उत्तर प्रदेश लखनऊ द्वारा जारी इस वीडियो में मैं आपको दीक्षा ऐप्प पर ऑनलाइन निष्ठा प्रशिक्षण कार्यक्रम के प्रमुख बिंदुओं से परिचित कराने वाला हूँ। संपूर्ण जानकारी के लिए मेरे साथ इस वीडियो के अंत तक बने रहिए। आइए जानते हैं इस प्रशिक्षण के प्रमुख बिंदुओं के बारे में। प्रशिक्षण की मुख्य विशेषताएं। बिंदु एक, वर्ष 2020-21 में ऑनलाइन निष्ठा शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रम दीक्षा पोर्टल के माध्यम से 16 अक्टूबर 2020 से प्रारंभ किया जा रहा है। बिंदु दो, निष्ठा शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रम हेतु कुल 18 मॉड्यूल NCERT द्वारा विकसित किए गए हैं। बिंदु तीन, हर माह दीक्षा पोर्टल पर 6 मॉड्यूल अपलोड किए जाएंगे। इस प्रकार कुल तीन माह में इस प्रशिक्षण को पूर्ण करना होगा। प्रशिक्षण की समय सारणी इस प्रकार रहेगी। दीक्षा पोर्टल पर 16 अक्टूबर 2020 से 31 अक्टूबर 2020 तक उपलब्ध रहने वाले मॉड्यूल्स हैं पाठ्यचर्या और समावेशी कक्षा, स्वस्थ विद्यालयी परिवेश निर्मित करने के लिए व्यक्तिगत सामाजिक योग्यता विकसित करना और विद्यालय में स्वास्थ्य और कल्याण। 1 नवंबर 2020 से 15 नवंबर 2020 तक उपलब्ध रहने वाले मॉड्यूल्स हैं शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में जेंडर, शिक्षण अधिगम और आकलन में आईसीटी का समाकलन और कला समेकित शिक्षा। 16 नवंबर 2020 से 30 नवंबर 2020 तक उपलब्ध रहने वाले मॉड्यूल्स हैं विद्यालय आधारित आकलन, पर्यावरण अध्ययन का शिक्षण शास्त्र और गणित का शिक्षण शास्त्र। 1 दिसंबर 2020 से 15 दिसंबर 2020 तक उपलब्ध रहने वाले मॉड्यूल्स हैं सामाजिक विज्ञान का शिक्षण शास्त्र, भाषा का शिक्षण शास्त्र और विज्ञान का शिक्षण शास्त्र उच्च प्राथमिक स्तर। 16 दिसंबर 2020 से 31 दिसंबर 2020 तक उपलब्ध रहने वाले मॉड्यूल्स हैं स्कूल नेतृत्व, अवधारणा और अनुप्रयोग, स्कूली शिक्षा में पहल और पूर्व प्राथमिक शिक्षा अर्थात विद्यालय पूर्व शिक्षा। 1 जनवरी 2021 से 15 जनवरी 2021 तक उपलब्ध रहने वाले मॉड्यूल्स हैं पूर्व व्यावसायिक शिक्षा, कोविड 19 परिदृश्य, स्कूली शिक्षा में चुनौतियों का समाधान और बाल सुरक्षा एवं अधिकार, child sexual abuse and POCSO act 2012।
किसको करना है यह प्रशिक्षण? सभी डाइट फैकल्टी, एआरपी, केआरपी, एसआरपी, प्रधानाध्यापक, सहायक अध्यापक, शिक्षा मित्र एवं अंशकालिक अनुदेशकों को सभी 18 निष्ठा प्रशिक्षण कोर्स निर्धारित समय अवधि में पूर्ण करना अनिवार्य है। यह प्रशिक्षण पूर्व में ऑफलाइन निष्ठा प्रशिक्षण प्राप्त कर चुके शिक्षकों के लिए भी उपयोगी है, क्योंकि इसमें एक अतिरिक्त मॉड्यूल को जोड़ा गया है। प्रशिक्षण का लिंक कब और कैसे मिलेगा? निष्ठा ऑनलाइन प्रशिक्षण के ब्लॉक टेक्निकल एडमिन के द्वारा विकासखंड स्तर पर ब्लॉक निष्ठा टेलीग्राम ग्रुप एवं व्हाट्सएप ग्रुप्स में प्रशिक्षण के सभी लिंक प्रशिक्षण से एक दिन पूर्व प्रेषित किए जाएंगे। प्रशिक्षण करना कैसे प्रारंभ करें? सर्वप्रथम यह सुनिश्चित कर लें कि आपका दीक्षा ऐप्प मानव संपदा पोर्टल के साथ मर्ज हो चुका है। इसके उपरांत प्रशिक्षण हेतु प्राप्त लिंक को क्लिक करें। यदि आपको ओपन विद का ऑप्शन मिलता है तो दीक्षा ऐप्प सिलेक्ट करें। लिंक खुलते ही आप दीक्षा ऐप्प में निष्ठा प्रशिक्षण की स्क्रीन पर पहुंच जाएंगे। यहां पर आपको स्टार्ट लर्निंग का बटन दिखाई देगा। इस बटन पर क्लिक कर आप प्रशिक्षण करना प्रारंभ कर सकते हैं। आप अपनी सीखने की गति एवं सुविधा के अनुसार योजना बनाकर निर्धारित मॉड्यूल्स को निर्धारित 15 दिवस में पूर्ण कर लें, क्योंकि निर्धारित समय के बाद मॉड्यूल्स दीक्षा पोर्टल पर उपलब्ध नहीं रहेंगे। उनके स्थान पर अगले तीन मॉड्यूल्स अपलोड कर दिए जाएंगे। प्रशिक्षण का प्रमाण पत्र कैसे मिलेगा? प्रत्येक कोर्स को पूरा करने हेतु प्रशिक्षार्थी को ऑनलाइन मूल्यांकन टेस्ट में न्यूनतम 60 प्रतिशत अंक प्राप्त करना अनिवार्य होगा। प्रत्येक कोर्स को पूर्ण करने के बाद संबंधित कोर्स का प्रमाण पत्र शिक्षक को ऑनलाइन जारी किया जाएगा। सभी 18 मॉड्यूल्स निर्धारित समय सीमा में पूर्ण करने पर निष्ठा प्रशिक्षण प्रमाण पत्र शिक्षक को ऑनलाइन जारी किया जाएगा। प्रशिक्षण पूर्ण होने के बाद प्रशिक्षण प्रमाण पत्र प्रशिक्षण पूर्ण करने के लगभग सात से दस कार्य दिवस के उपरांत मिलेगा।
दीक्षा ऐप्प पर प्रशिक्षण की प्रगति 100 प्रतिशत दिखने में 24 घंटे का समय लग सकता है। इस प्रशिक्षण के संबंध में किसी प्रकार की जिज्ञासा या समस्या होने पर आप अपने शिक्षक संकुल एआरपी अथवा निष्ठा ब्लॉक टेक्निकल एडमिन से संपर्क कर सकते हैं। प्रस्तुतकर्ता प्रसेनजीत बैस, एआरपी, जनपद कन्नौज।